आपने अभी तक के जितने भी वसवसे के बारे में बताया है वो ज़्यादातर मजहबी मामलात में पानी से, इससे, उस ताल्लुक से। तो हम रोज़मर्रा रोज़मर्रा के मामलात में जो झगड़ेलू वसवसे होते हैं ना, बस आदमी अपने आप से झगड़ा करते रहता है, बॉस से झगड़ा हुआ, दिन भर वही सोचता है, नमाज में भी वही सोचता है। अब उसमें हसद भी है, जलन भी है, स्टूडेंट है तो उसका कुछ हो गया है तो वह हसद, बस वसवसे वसवसे, बहू है, सास के झगड़े है, मतलब बदला लेना, उसमें बहुत सारी चीज़ आ गई वसवसों में। लेकिन अपनी भी ज़िंदगी ख़राब होती है, घर वालों की भी ज़िंदगी ख़राब होती है और बीपी भी हाई होता है। तो ये रोज़मर्रा के वसवसे हैं इनका। ठीक है, मजहबी मामलात में जो है आपने बताया, तफसील से बताया, इस मामलात में इस्लाम का हल क्या है? तो
भाई का ये सवाल था कि रोज़मर्रा के मामलात में जो वसवसे आते हैं, ये तो शरई मसाइल थे जो मैंने बताए, उसको कैसा करें? तो देखिए, रोज़मर्रा के मामलात में जो वसवसे आते हैं उसकी पहली शुरुआत शरई मसाइल से ही होती है। मतलब शैतान आपको रोज़मर्रा के वसवसों में तब तक नहीं मुब्तला करेंगे जब तक कि वो बड़ा आपके साथ गेम ना खेल ले कि तो अकीदे में और मामलात में और नमाज में कर। अब उसने ये कर लिया और उसके बाद आपने जो मिसालें दी, जैसा तिजारत की, सास बहू की, स्टूडेंट की कि वो जल रहा है, कुड़ रहा है, सास बहू के झगड़े हैं, या तिजारत में बॉस ने कुछ बोल दिया, ये हो जाए तो फिर वो दिल में ख्याल आता रहे। तो याद रखिए, यहाँ वसवसों से ज़्यादा अच्छा गुमान करना या अच्छा शगुन लेना और नहीं लेने वाला मसला है, मतलब राइट काइंड ऑफ थिंकिंग पे है। इसलिए कि होता क्या है, वसवसा तो वही जो शैतान आपको डाल देता किसी चीज़ को शक में डालने के लिए। लेकिन आपका सवाल ये है कि वो दो लोगों के अंदर जो ख्यालात पैदा होते हैं एक दूसरे के बारे में, जिसके अंदर जरूरी नहीं कि शैतान हो, पहले वो ख्यालात किसी कम इल्मी, ना इल्मी झगड़े की बुनियाद पे आए, उसके बाद शैतान आके उसको बढ़ावा देता है, भड़काता है। अब वो वसवसे भी हो सकते हैं, चूंकि वसवसा तो वो स्टार्ट ही लेता है किसी चीज को क्रिएट करने के एनवायरनमेंट। जैसा कि एक आदमी बैठा है और बैठे बैठे उसको वो बोले कि तेरी बीवी शायद तुझे धोखा दे रही, ये वसवसा है, इसकी स्टार्ट है। लेकिन बीवी को उसने कोई गलत काम करते हुए देखा और उसके बाद उसको कोई चीज आई और शैतान ने बोला इसके साथ ये कर दे, ये वसवसा नहीं है, ये बहकावा है, डायरेक्ट उसका अटैक है आप पर, ठीक है। तो लिहाजा वसवसे जाहिर सी बात है, जब ऐसा कुछ अनबन हो जाती है, सास बहू का झगड़ा ले लीजिए, बॉस ने कुछ कह दिया, तो यहाँ शैतान आकर सीधे बहकाता है। मतलब जैसा कि स्टूडेंट है, कोई आगे निकल गया तो सीधा हसद दिलाता है, तेरे से आगे जा रहा है, वो नौकरी कर रहा है, उसकी जॉब देखी नौकरी बढ़ गई, तू उसके खिलाफ कुछ अब कर, सीधा बहकावा है। ये उसकी चालें हैं, जाल डाल रहा है। या इसी तरह सास है, बहू खुश दिख रही जरा, तू इतनी खुश नहीं थी जब तू बहू थी, कुछ बोल इसको, अब इसका मामला वो कर दे या फलां कर, तो यहाँ वो सीधे बहकाता है। याद रखिए, वसवसे तो तब होंगे जब वो पहले से बदगुमानी डाले, शादी से पहले बहू से कहे तेरी सास बुरी होंगी, तेरी सास बुरी होंगी, तो ये वसवसा है। लेकिन यहाँ कुछ ना कुछ अनबन सास बहू में हो रही है और उसके बाद अगर वो हो रहे तो ये वसवसों में नहीं काउंट होगा, ये उसका बहकावा है। एक, एक तफसीली समझो, एक अलग उन्वान है कि वो उसके बहकावे से कैसा बचे, जो आकर जैसा काफिरों को उसने।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के खिलाफ बहकाया, जो वाक़या जंग बदर का है। जंग बदर से एक रात पहले अबू सुफियान अपना काफिला लेके निकल गए, महफूज हो गए। अब लोगों ने आकर कहा कि अब तो काफिला महफूज हो गया, वापस चल जाएंगे मक्के वालों से कहा। तो मक्के वालों को शैतान ने अब सीधा बहकाया, वसवसा नहीं डाला, अरे अब कौन गालिब आने वाला है तुम पे, अब आ गए मैदान में तो फैसला करके ही वापस जाओ। क्योंकि शैतान को पता था जितने लोग इसमें मारे जाएंगे वो सब जहन्नुम रसीद उसके साथी बनेंगे। तो ये डायरेक्ट अटैक था। वसवसा कब बोल सकते हैं कि उनको लगे मुशरिकीन को कि अब अब इधर से अटैक होने वाला है, चलो पहले से कुछ करते हैं, ये वसवसे का पार्ट। लेकिन ये सीधा उसका आकर लोगों को बहकाना, जैसा कि फजर के वक्त वो आकर बहकाता है, वसवसा नहीं डालता है, सीधा बोलता है कि अभी टाइम बहुत है, हदीस में आता है। तो ये सीधा अटैक है उसका, अभी बहुत वक्त बाद सो जा सो जा। लेकिन इसमें वसवसा भी हो सकता है कि कोई सोचे मैं फजर में उठ नहीं सकता हूँ, या शायद मैं उठ जाऊंगा तो मुझे कुछ नुकसान हो सकता है, क्योंकि बहुत से लोग नमाज को भी नुकसान का एक बायस समझते होते हैं, नमाज पढ़ा तो नुकसान होगा, ये वसवसों की वजह से होता, तो तब तो ये वसवसे में काउंट होगा। तो वो तीनों मसले जो स्टूडेंट के हैं, सास बहू का है, इनका ताल्लुक वसवसों से ज़्यादा गहरा शैतान के सीधे अटैक से, जिसके लिए अगर हम पॉजिटिव थिंकिंग को अपना ले, जो इस्लाम ने बार बार हुक्म दिया, जिसको मैंने अच्छे शगुन के नाम से एक पॉइंट लिया था सिक्सटीन पर, अच्छा शगुन ले हर चीज़ से, पॉजिटिव थिंकिंग अपना ले तो बहुत सारे मसाइल यूं ही हल हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर कि बॉस ने सबॉर्डिनेट को या उसके नीचे वाले को डांट दिया, तो आदमी पॉजिटिव थिंकिंग ले कि शायद इसका डांटना मेरे लिए अच्छा है, मैं कोई बड़ी गलती करने से पहले इसने मुझे डांट दिया, ये खैर का ही पहलू है इसके अंदर, तो फिर वो आगे का शैतान का डायरेक्ट अटैक बहकावा बच जाएंगे। इसी तरह अगर सास बहू को या बहू सासू कोई चीज़ बोल दे तो यहाँ वो दोनों ये सोचे कि हो सकता है जो मेरी बहू ने मुझसे कहा ये मेरे फायदे के लिए था, चलो इसको देख लेते। और सास ने कुछ कहा तो बहू उसको बुरा ना माने, ये सोचे कि मेरी माँ भी अगर मुझसे कहती तो मैं क्या बुरा मानती उसका अपनी माँ का, चलो इसको लेते हैं। तो यहाँ इंशाल्लाह वो अगले अटैक से जब वो नेगेटिव सोचेंगे, शैतान आके बोलेगा जवाब दे, लगा अपने वालिद को फोन, बुला अपने भाई को, इनका क्या, इनकी क्या औकात और हैसियत है, तुम्हारे टुकड़ों पे पलने वाले फलां, और सास को भी होता अरे ये बहू क्या करेंगी, क्या हमारे बच्चे को कमी है क्या, बोल दो इसको सीधा, बुला लो इसके बाप को, बोलो ले जाओ उठा के बोरिया बिस्तर। तो ये अब तो सीधा अटैक का मामला है। तो अगर पॉजिटिव थिंकिंग यहाँ अपना ले तो इंशाल्लाह ये मसाइल हल हो जाएंगे। पॉजिटिव थिंकिंग पर कि अच्छा शगुन लेने पर इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो मैं एक उन्वान बांध रहा हूँ, कभी हम रखेंगे कि अच्छी सोच, हर चीज़ से अच्छा शगुन लेने से इंसान कैसे फ़ायदा उठाएगा। और अक्सर झगड़े जो हमारे समाज में होते हैं ना, उसके पीछे कोई वजह नहीं सिवाय वो जो सोच के बैठे हैं हम पहले से और वो बाद में निकलता है। और कभी कभार इतने बड़े फितने होते हैं कि क़त्ल गारतगिरी तक मामला चल जाता है। वहाँ शैतान का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है। जैसा कि जब एक इंसान खुदकुशी के लिए जाता है, शैतान वहाँ होता है बोलता कर ले, तेरे खुदकुशी करने के बाद इनको पुलिस सबको उठा के ले जाएंगी, फला होगा, ये होगा। तो ये डायरेक्ट अटैक है, वसवसा नहीं है, वो करवाना। जब इंसान जला लेता है ना तो भागना शुरू करता है। क्यों? अब उसके सामने हकीकत आती है और फिर बचने की कोशिश करता है। शैतान बोलता है देखो मैंने सिर्फ बहकाया, मैंने तो आग नहीं लगाई पकड़ के, मैंने तो नहीं कूदने को बोला, अब ये तेरा और अल्लाह का मामला, अल्लाह के पास मुझे नहीं पकड़ना, और निकल जाता है। इसी तरह मौत के वक्त आता है और सीधे अटैक करता है। जब इंसान सकरात में चला जाता है ना, जब बचने की उम्मीद नहीं होती, तब शैतान आता है, हदीस में आता है और सीधा अटैक है, वसवसा नहीं, सीधा अटैक है।
अटैक क्या करता है आके? आकर बोलता है ये मज़हब इख्तियार कर ले, वो मज़हब इख्तियार, हदीस में पूरी तफसीलात सीधा आके वो करता है। और जब इंसान नहीं बोल देता है तो फिर मिट्टी मारता है कि काश की ये मौके पर ले जाता, तो वहाँ उसका डायरेक्ट अटैक है, वसवसा नहीं है, ठीक। इंशाअल्लाह कभी मौका मिला तो हम उस पर भी इंशाअल्लाह कोई बुनवान बांधेंगे।